A very good evening to all of you दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का YT Education पे। बिहार दरोगा के मुख्य परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन सभी अभ्यर्थियों के लिए, और खासकर वो छात्र जो कि इन्फोर्समेंट सब इंस्पेक्टर की तैयारी कर रहे हैं और स्टेनो एएसआई की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए ये मॉक टेस्ट तैयार करके लेते हैं, लेकर आते हैं। तो आज है सेट नंबर 51 और यहाँ पे आप सभी हमारे साथ जुड़कर लाइव उत्तर दे सकते हैं इस वीडियो के माध्यम से। तो चलिए शुरू करते हैं और लगाते हैं इस मॉक टेस्ट को, देखते हैं कि आज आप लोग कितने उत्तर यहाँ पे सही कर पाते हैं। चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि हर एक वीडियो का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। दोस्तों सुबह के 9 बजे आपके लिए एक इंपॉर्टेंट क्यूज़ लेकर आया जा रहा है जो कि सामान्य ज्ञान से रिलेटेड है, और वो हर दिन आपके अलग अलग टॉपिक से वीडियोज़ यहाँ पे दिए जा रहे हैं। यानी कि कभी जीके है तो कभी साइंस है, है ना, तो हर हर एक वीडियो अलग अलग टॉपिक से आपके रहते हैं। तो ये वीडियो जरूर देखा करें आप लोग सुबह के 9 बजे। बाकी शाम को 8 बजे ये आपको मॉक टेस्ट दिया जा रहा है, तो इसको जरूर अटेंड करेंगे। चलिए लेकर आए हैं आपके लिए वो सभी प्रश्न जहां पर आप लोग सभी भी हमारा यहाँ पे उत्तर करेंगे, यहाँ पे हमारे साथ जुड़कर। तो वैक्यूम फ्लास्क का आविष्कार किसने किया था? फटाफट आंसर करेंगे यहाँ पे, और बहुत ही अच्छा सवाल है ये, और हो सकता है कि एक्सपेक्टेड है, ये क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में। ओके, तो वैक्यूम फ्लास्क का आविष्कार किया था दोस्तों, याद रखिएगा जेम्स डेवर ने, जिनका भी उत्तर डी आ रहा है यहाँ पे नोट कर लीजिएगा। चार्ल्स बाबेज जो है कंप्यूटर के जनक माने जाते हैं, और यहाँ पे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जो है ये पेनिसिलिन के खोजकर्ता माने जाते हैं, याद रखिएगा। और जो ग्रेगरी पिक्स हैं, ग्रेगरी पिक्स जो है ये आप याद रखिएगा, जी हाँ, एडवर्ड जेनर ने टीके का खोज किया था चेचक का, ठीक है। और जो ग्रेगरी पिक्स हैं ये किसकी खोज किए थे, तो ये आप बताइए जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, क्योंकि ये भी इंपॉर्टेंट है, आ चुका है एग्जाम में इनके बारे में, ठीक है। चलिए फटाफट आंसर कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 2 पे चलते हैं। मायोपिया आंखों का दोष है जिसे भी कहा जाता है, और क्या कहा जाता है? मायोपिया आंखों का एक दोष है जिसे और क्या कहा जाता है दोस्तों? बिल्कुल, जिसे निकट दृष्टि दोष कहते हैं। निकट दृष्टि दोष में क्या होता है दोस्तों? जिनका उत्तर बी आ रहा है करेक्ट कीजिएगा। निकट दृष्टि दोष में हमें दूर की चीजें दिखाई नहीं देती हैं, और दीर्घ दृष्टि दोष जब होगा तो हमें पास की चीजें दिखाई नहीं देगी। तो दोनों ही एक दूसरे का अपोजिट है, इसलिए थोड़ा ध्यान रखिएगा। आंसर हमारा बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। हरित क्रांति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? चलिए फटाफट आंसर करेंगे दोस्तों। हरित क्रांति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो जिनका उत्तर आ रहा है दोस्तों यहाँ पे N E Borlaug is the right answer. जिनका उत्तर सी आ रहा है करेक्ट कर लीजिएगा। एन ई बोरलॉन्ग जो है वो हरित क्रांति के जनक के रूप में जाने जाते हैं, और बोरलॉग है वो खाद्यान्न उत्पादन क्षेत्र में महान योगदान भी है इनका, और शांति के लिए इनको नोबेल शांति का नोबेल पुरस्कार भी इनको दिया जा चुका है, ठीक है। और भारत में हरित क्रांति के जनक किसको माना जाता है, ये क्वेश्चन पूछ ले तो भारत में अगर पूछे तो आप याद रखिएगा एम एस स्वामीनाथन को बोला जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 4 पे चलते हैं दोस्तों। पैंथेरा टिग्रिस किसका वैज्ञानिक नाम है?
चलिए आंसर कीजिएगा, ये क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में, स्टार मार्क लगा सकते हैं और ये बीपीएससी में ही पूछा गया है सवाल, ठीक है। आंसर कीजिएगा, पैंथेरा टिग्रिस किसका वैज्ञानिक नाम है? याद रखिएगा आंसर हमारा बी हो जाएगा दोस्तों, आंसर बी हो जाएगा, यानी कि बाघों का जो वैज्ञानिक नाम है, साइंटिफिक नाम है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव पे चलते हैं। द्रविड़ पद्धति के मंदिर के वास्तुशास्त्र का प्रतिनिधित्व किसके द्वारा किया गया था, मतलब होता है, किसके द्वारा होता है? द्रविड़ पद्धति के मंदिर वास्तुशास्त्र का प्रतिनिधित्व किसके द्वारा होता है? तो अगर आप उत्तर करें दोस्तों यहाँ पे ए, यानी कि विमान के जरिए। जी हाँ दोस्तों, द्रविड़ पद्धति के मंदिर के वास्तुशास्त्र का प्रतिनिधित्व जो है विमान द्वारा होता है। भारत में मंदिर निर्माण की तीन शैलियाँ होती हैं, एक नागर शैली, दूसरा वेसर शैली जो कि मध्य भारत की शैलियाँ हैं, और तीसरा द्रविड़ शैली जो कि दक्षिण भारत की शैलियाँ हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं दोस्तों। कूड़ जो है वो किस राज्य का लोक नृत्य है? चलिए ये क्वेश्चन आ चुका है आपके बीपीएससी में ही, और नृत्य से रिलेटेड भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में मेंस में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा जरूर, क्योंकि बीपीएससी का मेंस की अगर बात करें तो वहाँ पे तो इसके बारे में बहुत अच्छा खासा लिखने को भी आ जाता है कहीं कहीं, है ना, क्योंकि वहाँ पे तो सारा मेंस पेपर में लिखना ही पड़ता है आप लोगों को। तो किसी नृत्य के बारे में प्रकाश डालें ऐसा करके क्वेश्चन भी आ जाता है, तो उसके बारे में सारा डिस्क्रिप्शन लिखना पड़ता है, कहाँ से इसकी उत्पत्ति हुई, कैसे हुई, कब इसके बारे में लोग जाने, इसके कितने मतलब लोग फॉलोअर हैं, इन सब के बारे में आपको सब कुछ लिखना पड़ता है वहाँ पे, ठीक है। पर फिर यहाँ पे वन लाइनर क्वेश्चन है, आप लोग उत्तर कीजिएगा कि कूट जो है वो किस राज्य का लोक नृत्य है। बिल्कुल अगर आप उत्तर कर रहे हैं दोस्तों यहाँ पे it's a Jammu Kashmir is the right answer. Answer हमारा सी हो जाएगा दोस्तों, नोट कर लीजिएगा, जम्मू कश्मीर का ये लोक नृत्य है। कूड़ या फिर कूद कहते हैं इसको, है ना। और इसके अतिरिक्त जो है दाम, दमाली, राउफ, हिकात, मंदजास, ये सब जम्मू कश्मीर के लोक नृत्यों में से एक है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सेवन है आपके सामने कि चमड़े की रंगाई के उद्योग में कार्य करने वाले कारीगरों को कौन सी बीमारी होने का सबसे ज़्यादा खतरा होता है? तो जो लोग चमड़े की रंगाई करते हैं, है ना, उसके इंडस्ट्री में जो लोग वर्कर काम करते हैं उनको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है दोस्तों। याद रखिएगा, अगर आपका उत्तर आ रहा सी यानी कि त्वचा रोगों का, यानी कि स्किन डिजीज का, तो ये रोग उनको सबसे ज़्यादा होते हैं दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नंबर एट पे चलते हैं दोस्तों। सेफलेराइट, नोट कर लीजिएगा, स्फेलराइट किसका एक अयस्क खनिज है? चलिए आंसर कीजिएगा क्वेश्चन नंबर एट का दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ चुका है एग्जाम में ये भी आपके, ठीक है। तो स्फेलेराइट जो है ये जिंक का एक अयस्क है दोस्तों, किसका? जिंक का। आंसर हमारा क्या हो जाएगा? तो डी हो जाएगा। और मेलोराइट पूछे तो याद रखिएगा निकेल का होता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन, देहरादून किस भारतीय राज्य की राजधानी? ये बहुत इजी क्वेश्चन है एक्चुअली सही में, लेकिन बहुत लोग यहाँ पे कंफ्यूज करते हैं। देहरादून जो है किस राज्य की राजधानी है, जल्दी से बताइएगा।
बिल्कुल Uttarakhand is the right answer. राज्य और राजधानी, उनके मुख्यमंत्री और उनके राज्यपाल और उस राज्य का गठन कब हुआ था, इसके बारे में मैंने आपको पूरा एक विस्तृत वीडियो बना के डाला हुआ है। आप हमारे स्टैटिक जीके वाले पार्ट में जाके सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं अभी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन पे चलते हैं। गिर के जंगल किस राज्य में स्थित हैं? गिर के जंगल किस राज्य में स्थित हैं? याद रखिएगा ये गुजरात में है, ठीक है, आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, बाबर का जन्म किस वर्ष में हुआ था? ठीक है, शासन करने भारत कब आया था बाबर? तो याद रखिएगा 1526 में। लेकिन इसका जन्म कब हुआ था? तो ये याद रखिएगा आप लोग, और चौदह सौ तिरासी में हुआ था इसका जन्म। आंसर हमारा ए हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए याद रहेगा ना, आंसर हमारा क्या हो जाएगा? तो इट्स ए हो जाएगा। और ये फरगना राज्य में उमर शेख मिर्जा के रूप में बाबर का जन्म हुआ था। इसका नाम क्या था? तो उमर शेख मिर्जा। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? चलिए ये भी प्रश्न पूछा गया आपके एग्जाम में। आज क्वेश्चन थोड़ा सा रिपीटेड क्वेश्चन ज़्यादा दिख रहा है आप लोगों को यहाँ पे, जो कि आपके परीक्षाओं में पूछे गए हैं। तो बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल थे दोस्तों Warren Hasting is the right answer, जिनका उत्तर डी आ रहा है, आंसर करेक्ट कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। आपको बता दें कि वॉरेन हेस्टिंग जो है ये सत्रह सौ, देखिए सत्रह सौ बहत्तर से लेकर चौरासी तक ये भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बना था, ठीक है, चौरासी एटी फोर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्नलिखित में से कौन पत्रिका उसके संपादक से सही मिलान नहीं है? नहीं बोला गया है, यानी कि सही मैच नहीं है यहाँ पे, ठीक है। आंसर कीजिएगा जल्दी से। देखिए वंदे मातरम तो अरविंदो घोष सही मैच है यहाँ पे, न्यू इंडिया विपिन चंद्रपाल बिल्कुल सही है, युगांतर भूपेंद्र दत्ता ये भी सही है, ये मेल सही है। संध्या जो है ये बरिन बारिंदर घोष, ये गलत यहाँ पे मैच है, ठीक है। जो बारिंदर घोष हैं वो युगांतर समाचार समाचार पत्र का एक, दोस्तों यहाँ पे याद करिए बारिंदर घोष है युगांतर समाचार पत्र से जुड़े हुए थे, जैसे कि भूपेंद्र दत्ता जुड़े हुए हैं, ये भी जो है आपके युगांतर से ही जुड़े हुए थे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, और संध्या समाचार का पूछ ले कौन है जुड़ा हुआ, तो ये ब्रह्म बांधव उपाध्याय इनका नाम था, ब्रह्म बांधव उपाध्याय इनका नाम था, याद रखिएगा, जो संध्या समाचार पत्र से जुड़े हुए थे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे चलते हैं। यदि कोई वस्तु किसी सतह पर फिसलती है तो उसके बीच गति का प्रतिरोध करने वाला बल क्या कहलाता है? चलिए ये क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में, थोड़ा सा आंसर सोच समझ के दीजिएगा। जी हाँ, यदि कोई वस्तु किसी सतह पर फिसलती है तो उनके बीच का जो गति का प्रतिरोध होता है दोस्तों, वो बल का घर्षण कहलाता है। क्या कहलाता है? तो घर्षण कहलाता है, ठीक है। और घर्षण बल के कारण क्या होता है? तो चलना हमें सहज होता है, यानी कि आसान होता है, घर्षण के चलते हम चल पाते हैं। और घर्षण बल कम होने पर चलना कठिन हो जाता है, तो आप स्लिप करके गिर भी सकते हैं। जैसे कि अगर कोई फर्श पे पानी गिरा दे तो आप लोग उस पर स्पीड से नहीं चल सकते हैं, है ना, फर्श पे, क्योंकि वहाँ पे जो क्या होगा, घर्षण कम होगा तो आप गिर भी सकते हैं।
मसौदा आयोग ने भारतीय संविधान को किस भाषा में लिखा है? चलिए दोस्तों आंसर करेंगे यहाँ पे, फटाफट आंसर करते हैं यहाँ पे नीचे कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन नंबर 15 का। चलिए तो आप बताइएगा, मसौदा आयोग ने भारतीय संविधान को अंग्रेजी और हिंदी में लिखा था, ठीक है, याद रखिएगा आंसर हमारा ए हो जाएगा, नोट कर लीजिएगा। मूल रूप से संविधान जो है अंग्रेजी में ही लिखा गया, उसका हिंदी में अनुवाद किया गया था, ठीक है। और जो संविधान सभा की एक गठन का कैबिनेट मिशन बैठा था जिसमें कि ये सारे चीज़ें फैसला किया गया था। और संविधान सभा में प्रस्ताव पंडित नेहरू जो थे उनके द्वारा 13 दिसंबर 1946 को क्या रखा गया था, तो इसका प्रस्तावना रखा गया था, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 पे चलते हैं। निम्न में से किन व्यक्तियों को भारत रत्न से नवाजा गया है? इन चार ऑप्शन में से बताइएगा जल्दी से, जिनको यहाँ पे भारत रत्न से नवाजा गया है उनका नाम बताइएगा भाई जल्दी से। जितने भी लोग वीडियो देख रहे हैं जल्दी जल्दी कमेंट करेंगे, यहाँ पे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आ सकता है एग्जाम में, ठीक है। बिल्कुल अटल बिहारी वाजपेयी को नवाजा गया है इन सब में, ठीक है, आंसर हमारा ए हो जाएगा सिर्फ। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 के बाद 17, कौन सी ग्रंथि पित्त एक पाचन तरल पदार्थ या फिर स्रावित कराती है? जी हाँ, नोट कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 17 देखेंगे दोस्तों, यकृत यानी कि जो लीवर होता है दोस्तों हमारा, ये ग्रंथि जो है पित्त का पाचन तरल पदार्थ के स्रावित करती है, याद कीजिएगा यकृत is the right answer. Question number 18 के बाद चलते हैं। अमोनिया क्लोराइड किसका रासायनिक सूत्र है? जल्दी से बताइएगा अमोनिया क्लोराइड का रासायनिक सूत्र क्या होता है? बिल्कुल अमोनिया क्लोराइड का सूत्र होता है दोस्तों NH4Cl, जिनका भी उत्तर आ रहा है D is the right answer. फटाफट आंसर करते हैं यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 19 दोस्तों, निम्नलिखित तत्वों में से किसका सबसे कम गलनांक होता है? सबसे कम गलनांक किसका होता है? जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पे। जी हाँ, नाइट्रोजन जो है जिसका सबसे कम गलनांक होता है, और दिए गए विकल्पों में ही बता रहा हूँ मैं यहाँ पे आपको, जो कि सीसा का द्रव्यमांक कम से कम 327.4 डिग्री सेल्सियस तथा क्वथनांक जो है 1740 डिग्री सेल्सियस तक का होता है। और सीसा का घनत्व जो है दोस्तों कितना होता है, तो ग्यारह दशमलव चौंतीस ग्राम सेंटीमीटर क्यूब होता है, ठीक है। लेकिन नाइट्रोजन का जो अणु होता है वो क्या होता है, तो द्विपरमाणिक और अध्रुवीय होता है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे इसका गलनांक क्या होता है, सबसे कम होता है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 20 पे चलते हैं। इंद्रावती टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? इंद्रावती जो टाइगर रिजर्व है वो दोस्तों आपके छत्तीसगढ़ में है, जिनका उत्तर सी आ रहा है यहाँ पे, नोट कर लीजिएगा, आंसर आपका बिल्कुल सही है। और भारत में अभी कुल देखिए टाइगर से क्वेश्चन आया तो ये क्वेश्चन बनता है एग्जाम में कि कुल कितने बाघों की संख्या अभी फिलहाल, तो याद रखिएगा 2967 है ये, है ना, ये कुल बाघों की संख्या है भारत में। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 पे चलते हैं दोस्तों। गैल्वेनोमीटर को किसके साथ जोड़कर उसे वोल्ट मीटर बनाया जा सक-, बनाया जा सकता है? क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 21 इंपॉर्टेंट है। गैल्वेनोमीटर को किसके साथ जोड़कर यहाँ पर वोल्ट मीटर बनाया जा सकता है? तो आंसर कीजिएगा सी, श्रृंखला के उच्च प्रतिरोध के साथ। ठीक है, गैल्वेनोमीटर को श्रृंखला के उच्च प्रतिरोध के साथ जोड़ा जाता है, जिसमें कि विद्युत जो है, यानी कि जो विद्युत की जो आपका जो करंट फ्लो करने का जो पाथ होता है, उसमें विद्युत धारा की उपस्थिति बनाने के लिए एक यंत्र का उपयोग करते हैं, जिसकी सहायता से हम लोग एम्पियर तक विद्युत की धारा को माप भी सकते हैं। ठीक है, एम्पियर से। क्वेश्चन नंबर 22 पर चलते हैं दोस्तों। आयरलैंड की राजधानी कहाँ है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर कीजिएगा Dublin is the right answer. देखिए इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, नक्शे को एक बंधे हुए संग्रह को क्या कहा जाता है? नक्शे को बंधे हुए संग्रह को क्या कहते हैं? बिल्कुल याद रखिएगा, नक्शे को एक बंधे हुए संग्रह को दोस्तों एटलस कहा जाता है। यहाँ पे आंसर हमारा सी कर लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं 24, हुमायूं की जीवनी को किसके द्वारा लिखी गई थी? ये क्वेश्चन भी आ चुका है एग्जाम में। बिल्कुल गुलबदन बेगम के द्वारा लिखी गई थी। ठीक है, और गुलबदन बेगम जो थी दोस्तों, ये हुमायूं की जीवनी के ऊपर लिखी थी, ये उनकी बहन हुआ करती थी। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 25, किस अनुच्छेद के तहत भारत में 1975 में आपातकाल घोषित किया गया था? 1975 में आपातकाल घोषित किया गया था, कौन सा आर्टिकल लगाया गया था? तो भारतीय संविधान अनुच्छेद 352 का प्रयोग किया गया था और भारतवर्ष में 1975 में आपातकाल घोषित किया गया था। क्योंकि 25 जून 1975 को ये देश में आंतरिक आपातकाल की घोषणा की गई थी और 22 मार्च 1977 को आंतरिक आपातकाल समाप्त किया गया था। ठीक है, लगभग दो साल तक यह आपातकाल थी दोस्तों। ठीक है, चलिए याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 26 पे चलते हैं। संयुक्त राष्ट्र का ग्रीन जलवायु कोष को मुख्यालय कहाँ है? संयुक्त राष्ट्र के ग्रीन जलवायु कोष का मुख्यालय कहाँ है, यानी कि किस देश में है? आंसर करेंगे जल्दी से आप लोग यहाँ पे। चलिए फटाफट देखते हैं, यहाँ पे आंसर होगा हमारा दोस्तों कनाडा में है। ठीक है, आंसर हमारा सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। चलिए चलिए सेलेस्टियल बॉडीज के लेखक कौन है? जल्दी से आंसर कीजिएगा। सेलेस्टियल बॉडीज जो पुस्तक है इसके लेखक हैं दोस्तों, बिल्कुल जिनका उत्तर सी आ रहा है, Zokha Alhathi is the right answer. अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे 28, भारतीय महाद्वीप में पहला उद्यान मकबरा कौन सा था? भारतीय महाद्वीप में पहला उद्यान मकबरा दोस्तों हुमायूं का मकबरा माना जाता था। ठीक है, आंसर बी हो जाएगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 29, भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद संशोधन प्रक्रिया से संबंधित है? भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संशोधन की प्रक्रिया से संबंधित है? तो आर्टिकल 368 जो है दोस्तों लगा के हम लोग किसी भी संविधान के संशोधन कर सकते हैं आर्टिकल को।
क्वेश्चन नंबर थर्टी, दोस्तों संविधान की लिखित अनुसूचियों में से कौन सा दल बदल विरोधी कानून से संबंधित है? क्वेश्चन नंबर थर्टी का आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे दसवीं, आंसर हमारा बी हो जाएगा। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, रासायनिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा के रूपांतरण निम्नवत होते हैं। रासायनिक ऊर्जा विद्युत विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण निम्नलिखित में से होते हैं। थर्टी वन का आंसर क्या करेंगे आप लोग? इलेक्ट्रॉनिक्स के द्वारा, इलेक्ट्रोलाइसिस के द्वारा, ठीक है, इलेक्ट्रोलाइसिस के द्वारा, आंसर ए हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे थर्टी टू, निम्नलिखित में से कौन सी एक आउटपुट डिवाइस है? कंप्यूटर से क्वेश्चन है, आंसर दीजिएगा यहाँ पे। तो देखिए स्कैनर एक इनपुट डिवाइस है, कीबोर्ड भी और माउस भी एक इनपुट डिवाइस है, ठीक है, पर आउटपुट डिवाइस अगर पूछे तो मॉनिटर जो है हमारा आउटपुट डिवाइस है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, ट्राईनाइट्रोटोल्यून का प्रयोग कहाँ किया जाता है? जल्दी से आंसर कीजिएगा। ट्राईनाइट्रोटोल्यून का प्रयोग कहाँ किया जाता है? बिल्कुल याद रखिएगा, विस्फोटक के रूप में इसका हम लोग प्रयोग करते हैं। जिनका उत्तर डी आ रहा है आंसर करेक्ट कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, भारत में प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? चलिए ये तो क्वेश्चन बहुत बार बता चुका हूँ। देखिए भारत के प्रधानमंत्री जो बनते हैं वो तो जनता के द्वारा चुनकर आते हैं, मतलब कि जो उनके दल है, उनकी जो दल है वो चुनकर आती है, ठीक है, यहाँ पे जनता के द्वारा। लेकिन जब इनको शपथ दिलाई जाती है तो वो राष्ट्रपति दिलाते हैं। C is the right answer. Question number thirty five, निम्नलिखित में से किसके पास सुरक्षा बलों का सर्वोच्च कमान होता है? बिल्कुल भारत के राष्ट्रपति के पास तीनों दलों, तीनों जो सेनाएं हैं उनका कमान भारत के राष्ट्रपति के पास ही होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना दोस्तों मदन मोहन मालवीय ने की थी। आंसर हमारा बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, तराइन का द्वितीय युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? तराइन का द्वितीय युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच लड़ा गया था, याद रखिएगा। और दोस्तों इससे जुड़ी हुई प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं एग्जाम में, ठीक है, तो थोड़ा सा सोच समझ के आंसर दीजिएगा, है ना। तराइन का युद्ध जो है ये द्वितीय विश्व युद्ध था, द्वितीय युद्ध था, ठीक है, तो ये किसके किसके, तो मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच लड़ा गया था, ठीक है। और कब लड़ा गया था? तो ग्यारह सौ बानवे में लड़ा गया था, ठीक है, याद रखिएगा, जिसमें कि मोहम्मद गौरी जो है वो विजय रहे थे, ठीक है, मोहम्मद गौरी जीत गए थे और पृथ्वीराज चौहान हार गए थे। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, निम्नलिखित में से कौन सा धातु पृथ्वी की भूपर्पटी से सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाता है?
बिल्कुल याद रखिएगा, aluminium is the right answer. Note कर लीजिएगा, पृथ्वी की भूपर्पटी पे बात करें तो सबसे प्रचुर मात्रा में एल्युमिनियम ही पाया जाता है और कुछ भिन्न तत्व भी हैं जो कि यहाँ पे पाए जाते हैं, जैसे कि ऑक्सीजन 46.8%, सिलिकॉन 27.7%, एल्युमिनियम 8.1% ये पाए जाते हैं। लोहा पाँच परसेंट पाया जाता है भूपर्पटी पे। क्वेश्चन नंबर 39, लाल सेंडाग यानी कि रेड रूट की बीमारी निम्नलिखित में से किस पौधे को होती है? चलिए क्वेश्चन नंबर 39 का आंसर करेंगे दोस्तों। बिल्कुल आंसर हमारा बी हो जाएगा, गन्ना। जी हाँ, नोट कर लीजिएगा, गन्ने में ये होती है रेड रूट की बीमारी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे 40, निम्नलिखित में से कौन एक संयोजी ऊतक नहीं है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संयोजी ऊतक नहीं है तो वो है दोस्तों आपका आंसर सी, यानी कि त्वचा। जी हाँ, नोट कर लीजिएगा, त्वचा यानी कि स्किन जो है वो आपका संयोजी ऊतक नहीं होता है, क्योंकि हड्डियों में पाए जाने वाला ऊतक संयोजी ऊतक होते हैं, तो त्वचा तो हमारे त्वचा में तो हमारे हड्डियाँ होता नहीं है, इसलिए आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन से सूक्ष्म जीवों सूक्ष्म जीव पोलियो तथा चेचक यानी कि चिकन पॉक्स जैसी गंभीर बीमारियों के कारण है? 41 का आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे। निम्नलिखित में से कौन से सूक्ष्म जीव पोलियो तथा चेचक यानी कि चिकन पॉक्स जैसी गंभीर बीमारियों के कारण है? तो उसे हम लोग कहते हैं दोस्तों विषाणु। ठीक है, आंसर क्या कर लीजिएगा यहाँ पे, यह वायरस होते हैं वो। ठीक है, चलिए याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों यहाँ पे, सामान्यतः उत्तल दर्पण का प्रयोग किसमें होता है? उत्तल दर्पण का प्रयोग इन चार ऑप्शन में से किसमें होता है? बिल्कुल पश्चातदर्शी दर्पणों में होता है। आंसर हमारा डी हो जाएगा दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नंबर 43, आवृत्ति का एसआई मात्रक क्या होता है? आवृत्ति का एसआई मात्रक क्या होता है? Hertz is the right answer. Answer हमारा डी हो जाएगा, नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 44, निम्नलिखित में से कौन सी एक निष्क्रिय गैस है? निष्क्रिय गैस यहाँ पे दोस्तों जल्दी से बताइएगा, आर्गन है एक निष्क्रिय गैस, याद रखिएगा, ये क्वेश्चन बता चुका हूँ। और इनमें हाइड्रोजन जो है वो सबसे हल्का गैस होता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे कि ओजोन ऑक्सीजन का क्या है? ओजोन जो है ऑक्सीजन का क्या है? तो अपरूप है। बिल्कुल सही उत्तर कर रहे हैं आप लोग यहाँ पे, आंसर ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 46, चलिए यहाँ पे कुछ आपको मैचिंग करने के लिए दिए गए हैं, कुछ शब्द है और खेल से संबंधित वो शब्द हैं, तो मैच करते हैं यहाँ पे। चलिए आंसर करते हैं आपके लिए। फर्स्ट का हम लोग वो जो ऑप्शन है बर्डी, तो बर्डी जो है वो गोल्फ से संबंधित होता है, और जो सेकंड है वॉली, वॉली जो है दोस्तों आपको टेनिस से संबंधित होता है, और हिट विकेट यानी कि ये क्रिकेट से संबंधित होता है। तो आपका जो मेल होगा वो सी ए बी का होगा, सी ए बी भाई बी पे ही ऑप्शन है, आंसर हमारा बी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं यहाँ पे 47, झूलती मीनारों वाली एक मस्जिद भारत के किस शहर में स्थित है? झूलती मीनारों वाली एक मस्जिद भारत के किस शहर में है?
बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों, यहाँ पे अहमदाबाद में है दोस्तों, नोट कर लीजिएगा, गुजरात का ये शहर है अहमदाबाद, ठीक है, कैपिटल सिटी है, और माफ़ कीजिएगा कैपिटल सिटी नहीं है, इकोनॉमिकल कैपिटल सिटी कह सकते हैं, जो कि कैपिटल तो यहाँ पे गांधीनगर है, ठीक है। और झूलती मीनारों वाली एक मस्जिद जो है भारत में अहमदाबाद शहर में स्थित है, इसे हाल ही में विश्व विरासत की सूची में भी शामिल कर लिया गया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों यहाँ पे 48, जनगणना 2011 के अनुसार बिहार का शिशु लिंगानुपात कितना है? 48 का आंसर कीजिएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पे, बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों। यहाँ पे 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार का जो शिशु लिंगानुपात है वो है दोस्तों 935, यानी कि हज़ार में 935, हज़ार लड़कों में 935 लड़कियां ही जन्म ले पाती हैं यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 49 दोस्तों, वर्ष 2011 के जनगणना के आधार पर निम्नलिखित राज्यों को घटते हुए क्रम में बताएं। क्या राज्यों के घटते क्रम में बताना है, ठीक है। 49 क्वेश्चन है कि 11 जनगणना के अनुसार जनसंख्या के आधार पर, है ना, जनसंख्या के आधार पर घटते क्रम में बताना है। तो चार ऑप्शन है आपके पास, बिल्कुल। तो पहला सबसे ज़्यादा जनसंख्या है उत्तर प्रदेश का यहाँ पे इन चार ऑप्शन में, उसके बाद है दोस्तों बिहार में, ठीक है, उसके बाद है दोस्तों यहाँ पे पश्चिम बंगाल में, ठीक है, और उसके बाद है दोस्तों यहाँ पे आंध्र प्रदेश में। तो 3 1 4 2 ये आपके जनसंख्या का क्रम है, सबसे ज़्यादा उससे कम और उससे कम, ठीक है। तो आंसर क्या कर लेंगे यहाँ पे दोस्तों, करेंगे यहाँ पे सी, 3 1 4 2। अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे कि रेमन मैग्सेसे पुरस्कार विजेता पहले भारतीय कौन थे? तो रेमन मैग्सेसे पुरस्कार, जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे पत्रकारिता में दी जाती है और ये थे विनोबा भावे। आंसर क्या करेंगे? जी हाँ दोस्तों, नोट कर लीजिएगा, विनोबा भावे थे। और रेमन मैग्सेसे पुरस्कार एशिया के व्यक्तियों को और संख्याओं के उनके अपने क्षेत्रों में विशेष रूप का उल्लेखनीय कार्य करने के लिए दिया जाता है, ठीक है। पत्रकारिता हो, साहित्य हो, हर टॉपिक पे इनको यहाँ पे इसमें दिया जाता है रेमन मैग्सेसे अवार्ड, ठीक है। और अभी हाल ही में 2019 में मिला है रवीश कुमार को, ठीक है, एनडीटीवी के वो पत्रकार हैं, ठीक है। चलिए आंसर हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे दोस्तों, Vinoba Bhave, D is the right answer. Question number 51 दोस्तों, निम्नलिखित में से किस नगर को एम्पायर सिटी कहा जाता है? 51 का आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे New York is the right answer. Note कर लीजिएगा, जिनका उत्तर सी आ रहा है करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 52 दोस्तों, सोजे ए वतन पुस्तक जो है, सोज ए वतन लेखक किसके हैं, कौन है लेखक इनके?
बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर जी हाँ 52 का आंसर हो जाएगा दोस्तों Premchand is the right answer. Answer हमारा बी हो जाएगा दोस्तों, नोट कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 53, एशियन विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ है? एशियन विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ है? जी हाँ, एडीबी का मुख्यालय है दोस्तों मनीला फिलीपींस में। नोट कर लीजिएगा कहाँ पे, मनीला, मनीला फिलीपींस में। ठीक है, आंसर हमारा डी हो जाएगा यहाँ पे। लेकिन एक क्वेश्चन यहाँ पे जरूर बन सकता है कि इसकी स्थापना कब हुई थी, तो याद रखिएगा 1966 में हुई थी। ठीक है, और वर्तमान में इसके सदस्य देशों की कुल संख्या कितनी है, तो ये याद रखिएगा 68 है। ओके, लिख लीजिएगा आप लोग। क्वेश्चन नंबर 54, दिलवाड़ा का जैन मंदिर निम्नलिखित में से कहाँ पर स्थित है? बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। आंसर है आबू पर्वतों पे। आंसर हमारा डी हो जाएगा, नोट कर लीजिएगा। और दिलवाड़ा का जैन मंदिर 11वीं से 13वीं शताब्दी के दौरान इसको चालुक्य राजवंशों के द्वारा बनाया गया था। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 55, विटामिन ई की विशेषता किसके लिए महत्वपूर्ण है? विटामिन ई की विशेषता दोस्तों लिंग ग्रंथियों की सामान्य क्रिया से रिलेटेड है। आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 56, डूबने का, डूबने का तैरने से वही संबंध है जो कि निर्माण का किससे है दोस्तों? बिल्कुल, डूबने का तैरने से संबंध है तो वैसे ही निर्माण का संबंध है नष्ट करने से। आंसर हमारा सी हो जाएगा। थोड़ा सा ये रीजनिंग टाइप क्वेश्चन आ गया। Question number 57, dolphin research centre का स्थापना कहाँ किया गया? डॉल्फिन रिसर्च सेंटर का स्थापना कहाँ की गई है? तो याद रखिएगा सब बी पटना में, जो कि पटना जो है बिहार की राजधानी होती है। जी हाँ दोस्तों, नोट कर लीजिएगा यहाँ पे आंसर हमारा क्या हो जाएगा, बिहार पटना में। ठीक है, और 42.72 लैक्स जो है इसको राशि दी गई है इस रिसर्च सेंटर को स्थापित करने के लिए। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे 58, महावीर का निर्माण स्थल पावापुरी के किस जिले में स्थित है? महावीर का निर्माण जो है वो स्थल पावापुरी के किस जिले में स्थित है? तो आंसर कीजिएगा यहाँ पे नालंदा में, जिनका उत्तर ए आ रहा आंसर सही है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 59 पे चलते हैं। निम्नलिखित में से किस जिले में प्राचीन सूर्य मंदिर अवस्थित है? तो ये भी बिहार स्पेशल क्वेश्चन है, आंसर जरूर कीजिएगा यहाँ पे। निम्नलिखित में से किस जिले में प्राचीन सूर्य मंदिर है? तो याद रखिएगा ये जिला है दोस्तों औरंगाबाद। जी हाँ, सूर्य मंदिर है, ये बहुत ही फेमस है और यहाँ पे छठ पूजा भी बहुत धूमधाम से होती है। ठीक है, याद रखिएगा जिला औरंगाबाद में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 60, बिहार के इतिहास का प्रथम ग्रंथ के रचनाकार कौन थे? बिहार के इतिहास का प्रथम ग्रंथ के रचनाकार कौन थे?
बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों, आंसर हमारा हो जाएगा it's A Ali Mohammad Shah Azimabad is the right answer. Answer हमारा क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा दोस्तों। ओके, चलिए तो आज की इस वीडियो में करीब 60 प्रश्न हमने आपसे पूछे, आपने कितने उत्तर सही किए ये कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके जरूर बताएंगे। चलिए आज के लिए इतना ही था, और इसका वीडियो का जो पीडीएफ है मैं आपको YT Education के टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, तो आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, वहाँ पे एप्लीकेशन को डाउनलोड करके और वहाँ पे इसका पीडीएफ जरूर लेके पढ़िएगा जरूर। ओके, चलिए तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।